क्वेश्चन है, एक व्यक्ति है पैंतालीस सौ रुपये आर परसेंट पर और सड़सठ सौ पचास रुपये आर माइनस टू परसेंट साधारण ब्याज पर प्रति वर्ष निवेश करता है और पाँच सालों के लिए दोनों ही केस में उसने निवेश किया। दोनों केस में उसके जो, उसे जो ब्याज प्राप्त हुआ, इंटरेस्ट प्राप्त हुआ, चार हज़ार छः सौ अड़सठ दशमलव सात पाँच रुपये। आपको बताना है कि दोनों ही केस में ब्याज का एवरेज आप, आपसे पूछा है, ठीक है। तो सिंपल इंटरेस्ट इक्वल्स टू क्या होता है, P into R into two, पैंतालीस सौ इंटू आर इंटू टी कितना है, पाँच साल बटे में सौ, प्लस में सेकंड केस में उसने किया है कि सड़सठ सौ पचास रुपये को आर माइनस टू परसेंट पर पाँच सालों के लिए निवेश किया है और दोनों केस में ब्याज उसको कितना प्राप्त हुआ, चार हज़ार छः सौ अड़सठ दशमलव सेवन फाइव। अब देखो सौ को हम यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट क्या हो जाएगा, यहाँ से रिमूव हो जाएगा। अगर मैं इसमें इसको मल्टीप्लाई करूँ तो पचास पच्चीस पंचों का बीस दो बाईस हज़ार पाँच सौ आर, इसमें अगर इससे मल्टीप्लाई करूँगा पाँच से मल्टीप्लाई करूँ तो फाइव आर, और इसमें इसके मल्टीप्लाई करूँ तो ये हो जाएगा पचास पच्चीस पच्चीस पैंतीस दो छत्तीस छः पच्चीस तीन तैंतीस, तैंतीस सात सौ पचास माइनस का ये हो जाएगा कितना आपका सड़सठ हज़ार पाँच सौ इक्वल्स टू चार हज़ार छः सौ अड़सठ सेवन फाइव, क्योंकि यहाँ से जो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पॉइंट रिमूव हो जाएगा। अब देखो सड़सठ हज़ार पाँच सौ माइनस में यहाँ जाएगा तो ये हो जाएगा क्या आपका प्लस में हो जाएगा सड़सठ पाँच डबल जीरो, यहाँ से ऐड कर दो पाँच सात आठ पाँच तेरह, सात छः कितना होता है तेरह एक चौदह, छः छः बारह एक तेरह, चार एक पाँच, तिरपन हज़ार सॉरी पाँच लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर। अगर मैं इसको ऐड करूँ तो हो जाएगा फाइव जीरो, ये हो जाएगा सात और दो सात पाँच कितना होता है बारह, तीन और दो पाँच एक छः और तीन और दो पाँच छः, छप्पन हज़ार दो सौ पचास। आर की वैल्यू कितनी आ गई तिरपन हज़ार सॉरी पाँच लाख चौंतीस हज़ार पाँच लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर। तो यहाँ से आर की वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेंगे, ये कितना हो जाएगा आपका, इससे और ये कितने बार में कटेगा, ये जाएगा नौ नौ पॉइंट पाँच बार में, ठीक है। तो आर की जो वैल्यू आ गई नौ पॉइंट पाँच परसेंट। ऑप्शन में ये भी आप यहाँ से टिक करके आ जाएंगे, ऑप्शन गलत हो जाएगा, ठीक है। हमें पूछा है इन दोनों का एवरेज, दोनों ही केस में आर हमें निकालना पड़ेगा। पहला R, R one equals to कितना आएगा नौ, नौ point five percent, R two कितना आ जाएगा आर माइनस टू है यहाँ से, तो नौ पॉइंट पाँच में से दो घटाएंगे तो हो जाएगा सात पॉइंट पाँच, नौ सात सोलह एक सत्रह, यानी कि दोनों को ऐड करेंगे तो हो जाएगा कितना आपका सत्रह। एवरेज निकालने के लिए दो है तो बटे में दो करेंगे तो हो जाएगा कितना एट पॉइंट फाइव परसेंट। तो जो आपका एवरेज आएगा दोनों ही रेट का आएगा eight point five percent. So option number B जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।